Hello everybody welcome to our channel in today's video we are going to talk about best books for NEET and AIMS examination Friends, आज की इस वीडियो में आपको ऐसी बहुत selective books के नाम आपको देखने को मिलेंगे जो कि आपको अपने NEET और AIMS के examination के लिए प्रिपेर करते टाइम जरूर से पढ़नी चाहिए ठीक है तो अगर आपको वीडियो पसंद है तो like जरूर कर दीजिए और अगर आप new है इस चानल पर सब्सक्राइब जरूर कर दीजिए वकाज इन बुक्स को बताने के साथ साथ इन books को आम आपको बढ़ाएंगे भी ठीक है सो अगर आपको इन बुक्स में से कोई सी बीट आपके पास नहीं है या आपने अप्छे नहीं किये तो डिस्कृप्शन से मैंने लिंक दे दिया है वहां से जाके आप हर बुक का आपको लिंक मिलेगा आप वहां पर क्लिक कर सकते हैं और वहां शुरू करना पड़ेगा वहीं से आपकी नीट की जहां शुरू होती है और नीट की प्रिपरेशन एंसी आइट पर ही खतम होती है हां एम्स की त्यारी के लिए आपको थोड़ा आगे के तक सोचना पड़ता है बट नीट के लिए 80-90% आपकी एंसी आइटी ही आती है ठीक है आपने यह बहुत famous saying है आपने ज़रूर सुनी होगी NCRT books are key to the need ठीक है for building basics of physics, chemistry and biology refer to NCRT book अगर आपको अपना base बनाना है physics, chemistry and biology की subjects में तो आपको NCRT books को ही refer करना चाहिए NCRT और previous year के question papers हैं यहीं आपको आपकी success दिलाएंगे अगर आपने NCRT के उपर आपकी पूरी command है और आपने previous year 30 previous year की question answers किये हुए है तो आपको success लेने में need examination को clear करने से कोई भी नहीं रूख सकता है तो चलिए आगे बढ़ते हैं बहुत सारी books हैं ऐसी जो आपको market में मिल जाएंगी जो की need के लिए भी होंगी, aims examination के लिए होंगी बट ऐसी बहुत ही selective और बहुत important कुछ ही books हैं जो की आपके काम आएंगी books तो बहुत जादा publish हो जाती है market में बस काम बहुत काम आती है यह कोई paid promotion नहीं है मैंने कुछ books को select किया है वही books आपको यहाँ पर में provide करा रही है आपको link description box में सभी books का मिलेगा वहां से जाके purchase कर सकते हैं अगर कोई book आपके पास नहीं है बट प्लीज लेट मत करना अभी करो purchase अगर आपके पास नहीं है यहां से करो बाहर से करो बट पर्चेस जरूर करो क्योंकि इससे क्या होगा आपकी preparation में आप जो मैंने all the details regarding the books a candidate must follow for the preparation of MBBS 2019 exam MBBS 2019 का कोई भी exam हो चाहें वो जिपमर हो aims हो ठीक है या फिर आपका neat examination हो सभी के लिए यह books बहुत जादा help करेंगी सबसे पहले हम आ जाते हैं हमारी physics के books पे physics के सबसे पहला जो बुक है हमारा ncrt का आपको ncrt ज़रूर पढ़ना है ncrt को complete करने के बाद और complete कैसे करना है अगर आपने एक चैप्टर पर लिया उसके बाद आपको एक objective लेनी है कोई से भी objective आप ले सकते हो सबसे बेस्ट है जो वह है ncrt at your fingertips ठीक है यह बहुत अच्छी यह जो है आपको इसके अंदर बहुत साधा पुराने साल के आपको question papers मिल जाते हैं 20 years तक कि आपको back papers chapter wise मिलते हैं questions मिलते हैं तो उससे अच्छी बात आपको क्या चाहिए आपने एक chapter प्रिपेर किया आपने सारे question and answers एक chapter के पढ़ लिए तो एक book हो गई आपकी ncrt को complete करनी है second one है अगर आपको concepts और aims के लिए आपको अपने concepts तयार करनी है तो आप HC वर्मा को ज़रूर पढ़े सर के उपर से जाएगी पहली बात reading में बचसी किन टाइम में आपको बहुत अच्छी से समझ में आने लगी वॉल्म वन और वॉल्म ट्यू दौनों की लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में गिवन है ठीक है प्रदीप की जो fundamental physics है वो थोड़ी HC वर्मा से मिलती जुलती है तो में मेरा सजेशन यह रहेगा आप HC वर्मा या प्रदीप में से कोई सी भी एक बुक लें दौनों लेकर ना बैठें वर्ना भटक जाएंगे objective की MCQ वाली जो बुक होनी चाहिए वह आपके पास होनी चाहिए Arianth की बुक बहुत अच्छी अच्छी बुक प्रवाइड करना शुरू कर दिया है पहले से कर रहा है बट अब जो हैं इसके अडिशन में बहुत अच्छी अच्छी सुधार आ गया है आपको volume 1 और volume 2 दौनों की लिंक डिस्क्रिप्शन वोक से मिल जाएगी आप वहां से जाकर देख सकते हो कि फिजिक्स की जो अरेंट की बुक है उसके अंदर objective जो questions से बहुत अच्छी quality के होंगे और पुराने जितने भी साल में जिक्चा किसी भी नाम से medical entrance हुआ हो चाहे AI PMT हो चाहे नीट हो या एम होना पड़ेगा वह कौन से बुक हो सकती है डॉक्टर ओपी टेंडन बहुत अच्छी बुक है इनकी बुक्स मैंने भी पढ़ी है डॉक्टर ओपी टेंडन की बुक्स आपने अगर पढ़ लिए और उनका concept आपके दमाग में आ गया तो chemistry को आपसे कोई दूर नहीं कर सकता है तो पहली हो गई NCRT सेकिंड वन है जो PMT यानि की नीट एग्जामिनेशन के लिए और बहुत सारे मेडिकल एंटरेंस अग्यानिक एम्स जिपमर इन सब के लिए भी डॉक्टर ओपी टेंडन की और गयानिक केमेस्ट्री की बुक बहुत अच्छी है उसके बाद आपकी आपने पड़तों लिया दौनों बुक से NCRT और ओपी टेंडन से इसमें कॉंसेट मिलेंगे आपको आपको प्रैक्टिस करने के लिए क्वेशन चाहिए तो क्वेशन वाली बुक आपको मिलेगी अब्जेक्टिव की NCRT इसमें क्या होगा यह MTG कंपनी की है ठीक है MTG कंप प्रैक्टिस के लिए वहां जाकर चेक कर लीजिए तो कि उसके बाद नीट की प्रिपरेटरी सीरीज यानि की अर्यंत की बुक जहां वॉल्यूम वन और वॉल्यूम टू के मिस्ट्री के लिए वह जरूर आप ले लें क्योंकि उसमें बहुत जादा है और चैप्टर वाइ तो NCRT को 100% करें बिना ना जाएं 5-6 बार आपको NCRT पढ़नी है मतलब पढ़नी है एक एक लाइन के अंदर की क्वेशन चुपा हुआ है प्रीविस यह मैं आप उठा के देख लो 90% क्वेशन 95% क्वेशन NCRT से ही हैं नीट में और अब तो NTA कंड़क्ट कर रहा है आपका NCRT में से ही देगा ठीक है और जो बाकी का 10% जो बचा हुआ बाहर का आ जाता है वो आजाएगा आपका ट्रूमें से यह गैरेंटी है प्रदीप की बुक दौने में से कोई एक ही लेना फिर से बता रहे हूं ट्रूमें की वॉल्यूम वॉल्यूम टू आएगी प्रदीप क के लिए जो कि MTG के द्वारा प्रोवाइट की जारी पुब्लिश की जारी है वह आपके पास हर एक नीट एस्पारेंट के पास जरूर होने चाहिए इसका भी लिंग डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप जाके आप देख सकते हो अब एक आजाती है दिनेश की बुक ठीक है इसका मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया हुआ है इसमें आपको जनरली 2018 वाला एडिशन ही खरीदना है पुराने वाल एडिशन नहीं 2018 का एडिशन का लिंक में नीचे दिया हुआ है आप उसको आपको वह ना पड़ेगा आपको प्रॉब्लम हो सकती है आपक लिंक पर क्लिक करो तो आप डिरेक्ट 2018 वाले एडिशन पर ही जाओ गए और वहां से आप बाइक कर लिना बहुत एजी स्टेप है उसके और ऐसी और भी बुक्स हैं जो कि इसके अंदर इंक्लूड नहीं थी बट वह भी थोड़ी इंपोर्टन है जिनको आप हाला कि अगर पर इसारी बुक्स की जो लिंक है वो मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में नीचे दे दिये और वहां से जाकि सारी बुक्स बाइक कर सकते और इनमें से कोई भी आपके पास नहीं और अगर आपको यह विडियो पसंद आयो तो फ्लीस इस वीडियो को लाइक जरूर करें औ और अगर आपको लगता है कि यह book जो है और या फिर यह video जो है किसी के काम आ सकती है या किसी को बहुत जादा help कर सकती है तो please इसको share करना ना भूलें आपका एक शेयर किसी एक बची की लाइफ बचा सकता है उसको सही रहा दिखा सकता है कि वह भटके नहीं अपनी बुक्स के चॉइसे में और अची अची बुक्स उसको पढ़ने को मिलें ठीक है आप मार्केट में बहुत सारी बुक्स इवेलिबल हैं बट मैंने कुछ चुनिंदा कुछ सिलेक्टिव बुक्स के इंदर इंक्लूड की है जो कि आपके लिए आगे बहुत सब्सक्राइब करेंगी आपको क्या होगा आप कंफ्यूज नहीं होगी कि किसी भी बुक के अंदर क और इंक्ति कि चटिएं कि कौन सिक पको पड़नी चाहिए और कॉनसी बूख आपको नहीं पड़नी चाहिए यह पढ़ने की चख़र में बुक्स ऐसी नहीं कि रह जाती है और कोई पढ़ता नहीं नहीं हो इंदर क्या इस फॉल्ज ईविकर करें उन खया दौन फेर या NCRT से ही आते हैं तो आपके थोड़ा confidence build-up होगा ठीक है तो इसी के साथ वीडियो को end करते हैं thank you so much have a good day bye bye